दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है फाउंटेन रेजिडेंशल एरिया में या कमर्शल एरिया में फाउंटेन कहां होना चाहिए क्या उसके पॉजिटिव इप्रैक्ट्स हैं, क्या उसके नेगडिव इप्रैक्ट्स हैं अगर गलर डारेक्शन के अंदर हैं तो उसके ये क्या सुलीशन हो सकते हैं डिटेल्ड में बात करते हैं इस टॉपिक के उपर नमश्कार मैं आपका वास्तु कंसलिडेंट दीपक मार सैनी तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को सबसे पहले हम बात करेंगे कि चाहे रेजिडेंशल प्रॉपर्टी हो चाहे कमर्शल प्रॉपर्टी हो वहां पर बेस्ट डिरेक्शन के हैं फाउंटेन को लगाने की तो fountain आप जो लगा सकते हैं यह जो हम पहले बात कर रहे हैं अच्छी दिशाओंगी तो best direction नॉर्थ में आप लगा सकते हो नॉर्थ नॉर्थ इस्ट में भी लगा सकते हो इस नॉर्थ इस्ट में भी लगा सकते हो और इस्ट में भी लगा सकते हो तो ये सिर्फ इतनी directions हैं जिसके अंदर आपको fountain लगा सकते हो ये तो होगी बहुत ही बढ़िया इसके इलावा भी थोड़ा सा area आपको और मिल जाता है नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में भी आप लगा सकते हो और नॉर्थ वेस्ट में भी आप लगा सकते हो तो ये best direction होगी इसके बाद आपको fountain नहीं यूज़ करना चाहिए, सिर्फ in directions के अंदर ही fountain लगाना बहुत ही अच्छा है, और अगर आपके fountains इनी directions में हैं, तो इनके क्या positive impacts होते हैं, चलिए इसके बारे में जानते हैं, तो इसके positive impact जो है, अगर in directions के अंदर हैं, और यहां से लेके यहां तक हैं, तो जैसे के हम जानते हैं, वास्तु के अंदर यह area water element होता है, water element, हमारे पांच तत्व होते हैं, तो five elements में एक element है water element, और यह water element जो है fountain लगाने से balance होता है, तो यहां पर fountain लगाने का meaning क्या होता, क्यों लगाते हैं, पहले यह भी हमें समझना पड़ेगा, fountain लगाने जब circulate होता है, तो energy flow करती है, positive energy flow करती है, क्योंकि हम best directions के अंदर लगाते हैं, तो positive energy जब flow करती है, तो वो पूरे घर में उसके बाद flow कर देती है, एक rotation स्टार्ट हो जाता है, तो वो पूरे घर में जब positive energy flow करती है, तो आदमी के अंदर, पूरे परिवार के अंदर, वो positive पॉजिटिव इनर्जी के साथ साथ पॉजिटिव थोट्स आना शुरू हो जाते हैं तो ये काम है फाउंटेन लगाने का अगर आपने सही डिरेक्शन में लगाया है तो इन डिरेक्शन में लगाने के यही लाब होते हैं कि पॉजिटिव इनर्जी का सर्कूलेशन चाहे residential premises हो, चाहे commercial हो, उसके अंदर water element हमेशा के लिए आपका balance हो गया, तो यह सबसे बड़ा positive impact है इसका, तो इस बात को आपको ध्यान रखना होगा, अब हम जानेंगे कि इसकी गलर directions क्या है, कहां कहां fountain नहीं लगाना चाहिए, तो सबसे बेकार जो है south east इसमें नहीं लगा वेस्ट में भी ना लगाएं, और west north west के अंदर भी ना लगाएं, इस south east के अंदर भी ना लगाएं, तो कहने का मतलब इन directions को छोड़ कर, बाकी जितनी directions हैं, और खास तार पे ब्रमस्तान, इसमें भी बिलकुल ना लगाएं, और कुछ लोग गलती कर जाते हैं, कि बड़ा premises होता है, घर के center में fountain लगा देते हैं, घर का center जो है ब्रमस्तान होता है, पेट होता है, ना भी होती है, वो अगर खराब हो गया है, तो पूरी body खराब हो जाती है, तो इसलिए center place में भी नहीं लगाना है, और in directions में नहीं लगाना है, अब हम बात करेंगे in directions में क्यों नहीं impacts है तो इसके negative impacts जो है यह है क्योंकि यहां से जो है fire element start हो जाता है यह सारा fire element है तो आग और पानी आप यहां एकठे कर दोगे हम मैं यह कर रहा हूं कि वास्टू के अंदर जैसे वहां पर water element था तो यह fire element है तो fire element यहां पर होने से और आपने उपर fountain लगा दिया और आग और पानी की आपस में दोस्ती नहीं है दुश्मनी है तो जब आप दोनों element एकठे कर दोगे तो वहां क्या होगा blast होगा मेरा कहने का मतलब problems create होंगी tension होगी इस area में नहीं लगाना है southwest और southwest इन areas में नहीं लगाना है instability create करेंगे और in directions में भी आपको positive result नहीं मिलेंगे और यह भी south अगनी कौन starting area है तो यहां पर भी आपको नहीं लगाना है तो कुल मिला के in directions को avoid करना ही बहतर रहता है लगाना ही है तो उन directions के शीन आती है वैसा के water element circulate होता रहे अगर farm house है तो उसमें आप बड़ा लगा सकते हो लेकिन rocky नहीं लगाना है इस बात कर आपको हमेशन द्यान रखना पड़ेगा या कुछ लोग rocky fountain लगा सकते हैं अगर आपने गलत fountain लगा लिया है अगने कौन के अंदर लगा लिया है South में लगा लिया है South South में लगा लिया है गलर डारेक्शन के अंदर आप लगा लिया है तो fountain को अगर आपका छोटा सा fountain है तो उठा कि इसको North या North North East East में कहीं shift कर दो अगर बड़ा है और वो भी South East में अगने को उनमें लगा रखा है तो मेरी recommendation है, मेरी advice है को उसको वहाँ से जड़ से ही खतम कर देना चाहिए बड़ा fountain है, property बड़ी है तो उसको वहाँ से हटाना ही चाहिए अगर आप in case नहीं हटा सकते तो immediately उसको use करना बंद कर देना चाहिए पानी का flow वहाँ नहीं होना चाहिए, पानी बिलकुल खतम कर देना चाहिए क्योंकर कई बार commercial properties कुछ ऐसी होती है, जैसे hotel है और hospital है उसके वहाँ पर भी fountain लगा होता है, अगर वो गलर direction के अंदर हैं और वास्तु follow करना चाहते हैं तो उनको कम से कम अगर हटा नहीं सकते, तो उसको water use करना बंद कर दें, उससे भी उनको राहत मिलेगी, otherwise उनको बहुत सारी problems को face करना पड़ सकता है और दोस्तों, उमीद करता हूँ, ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, मेरे दोबरा दी गई, जानकरी आपको पसंद आई होगी, अगर आपको अच्छी लगी है तो आप अपने near and dears को इसको forward करें, उनके तक भी ये information पहुंचे, जिसका फाइदा हो सकता है, वो ज पादर्गन क्रोंदाने राद।